हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि अगर आप अमेज़न से कोई भी सामान खरीदते हैं तो उसको जो है आप return कैसे कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि अमेज़ॉन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे एक ऑप्शन जो है किनारे पे देखने को मिलता है, तीन लाइनें बनी हुई हैं, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है आप सभी को चले जाना है ऑर्डर वाले ऑप्शन पे। तो चलिए जो हम ऑर्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं कि हमने एक माउस पैड मंगाया था और एक जो है रूम हीटर हैवल्स का मंगाया था। तो इसको जो है मैं return करना चाहता हूँ, तो इसको जो है हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि इसके बारे में जो बहुत सारी जानकारियाँ दी हुई हैं। नीचे की तरफ चले आना है आपको और यहाँ पे जो है आप एक ऑप्शन देख रहे हैं रिप्लेस आइटम का, तो इस पे जो है आपको कर देना है क्लिक। अब जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है बहुत सारे ऑप्शन जो है देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे जो है सब ऑप्शन का अलग-अलग मतलब है और यहाँ पे जो है आपसे पूछ रहा है कि return करने का रीज़न क्या है, किस कारण से जो है आप अपने प्रोडक्ट को return कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है अगर आपका प्रोडक्ट डैमेज है और शिपिंग बॉक्स ठीक है, यानी कि प्रोडक्ट डैमेज है, जो सामान हमने रूम हीटर ख़रीदा है अगर रूम हीटर डैमेज है और बॉक्स जो है वो एकदम सही है, तो ऐसे के लिए जो है आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका प्रोडक्ट मिसिंग है या कोई पार्ट एक्सेसरीज मिसिंग है तो ये वाला जो है आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है कि अगर शिपिंग बॉक्स डैमेज है और प्रोडक्ट डैमेज है तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई दूसरा सामान आ गया, आपने कुछ और मंगाया था और आपके बॉक्स में कुछ और आ गया, तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे आइटम डिफेक्ट और वर्क नहीं कर रहा है तो ये वाला ऑप्शन जो है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है अगर उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके लिए वो यूज़फुल नहीं है तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमको हमारा पैसा चाहिए। अगर मैं ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ तो ऐसे सिचुएशन में जो है हमारा प्रोडक्ट जो है return होगा और रिप्लेस यानी कि दूसरा जो है प्रोडक्ट हम ले सकते हैं। ठीक है, तो मैं ऐसे सिचुएशन में जो है मैं चाहता हूँ कि मेरा पैसा पूरा return हो जाए और वैसे तो हमारा प्रोडक्ट भी डैमेज है, तो हम क्या करना चाहते हैं कि हमको जो है ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि हम इसकी परफॉर्मेंस और क्वालिटी जो है अच्छी नहीं है, ये वाला ऑप्शन जो है हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे आपसे पूछेगा कमेंट में कुछ ना कुछ लिखना पड़ेगा, तो जो चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है ना उसी को जो है आप इसमें टाइप कर सकते हैं, या अपने हिसाब से कुछ आप टाइप करना चाहते हैं तो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं।
तो चलिए जो है मैं सिंपल इसी को जो है यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। तो दोस्तों हमने जो है कमेंट में सिंपल जो है इसी को, इस रीज़न को जो है यहाँ पे टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद जो है यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो थोड़ी सा इंतज़ार करना पड़ेगा और यहाँ पे जो है एक ऑप्शन आ जाता है। तो चलिए जो मैं इसको पढ़ के आपको बता देता हूँ। अब जो हमने अपना रूम हीटर ख़रीदा था उसका पेमेंट जो है अमेज़ोन के पे लेटर से जो है पेमेंट किया था। तो यहाँ पे ये लिखा है कि जहाँ से जो है आपका पेमेंट आया वहीं पे जो है आपकी पेमेंट चली जाएगी। और यहाँ पे जो है कुछ कंडीशन लिखी हुई है कि जो आप प्रोडक्ट मंगाए हैं, जो आप रूम हीटर मंगाए हैं, उसके साथ जो है वारंटी कार्ड होगा, उसके साथ जो है मैनुअल होगी, तो वो सभी चीज़ें जो है आपको बॉक्स में पैक करके देना पड़ेगा। तो हमको जो है यहाँ पे राइट का निशान बन रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है मैं आप सभी को ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी कोई भी सामान मंगवाया होगा तो उसके लिए जो है आपको अपने बैंक की जानकारी देनी पड़ती है, वहाँ पे बैंक डिटेल जो है आपको भरना पड़ता है। तो हमने जो है इस इस प्रोडक्ट को कैश ऑन डिलीवरी नहीं मंगवाई थी, तो हमने जो है इसको अमेज़ोन के पे लेटर से जो है पेमेंट किया था। तो हमारा जो पेमेंट है, जो पैसा है, वो हमारे अमेज़ॉन पे लेटर पे ही चला जाएगा। अगर आप यूपीआई की मदद से जो है कोई भी सामान खरीदे हैं तो वो जो है पैसा आपके उस अकाउंट में जो है ट्रांसफ़र हो जाता है। अगर आप कैश ऑन डिलीवरी मंगवाते हैं तो कैश ऑन डिलीवरी में जो है आपसे आपका बैंक अकाउंट डिटेल पूछता है और उस बैंक में जो है पैसा ट्रांसफ़र करते हैं। ठीक है, तो हमने जो है यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको कर देना है क्लिक। तो जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक और पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो हमारा डिलीवरी पिकअप जो पैसा है वो ज़ीरो रुपये लगेगा और यहाँ पे एड्रेस है कि कहाँ से जो है हमारा प्रोडक्ट है वो रिटर्न होने वाला है। तो हम जो है उसी एड्रेस को रखना चाहते हैं। अगर आप चेंज करना चाहते हैं कहीं और से जो है अपने प्रोडक्ट को return कर, करना चाहते हैं तो चेंज एड्रेस पे क्लिक कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो यहाँ पे कन्फर्म का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। ये अमाउंट बता रहा है कितना अमाउंट जो है आपका return होगा, ठीक है, रिफ़ंड होगा। तो यहाँ पे जो है कन्फर्म your return का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो है थोड़ी सा इंतज़ार करना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमारी return रिक्वेस्ट जो है वो एक्सेप्ट हो चुकी है। अब होगा क्या कि कुरियर वाला आएगा और हमसे जो है हमारा रूम हीटर लेकर जाएगा। फिर उसके बाद जो है छः से सात दिन लगते हैं पैसा वापस आने में, तो छः से सात दिन लग जाएंगे, हमारा जो पैसा है हमारे अकाउंट में पहुंच जाएगा। तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप अमेज़ोन से कोई भी सामान जो है return कर सकते हैं। वीडियो केवल इतनी थी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।